नमस्ये दोस्तों आज हम लोग एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगें वह गंजापन अब गंजापन एक दिन में तो होता नहीं दोस्त दीमें धीमें होता है बाल जड़ना शुरू हो जाते हैं अधन जवानी पाल जड़ने लगें मेरी किसमत कुछ अच्छी है बाल अभी तरहिं जड़े चवं साल का हो रहा हूं कुछ काले-काले भी है कुछ लगाता भी नहीं हूं अकसर लोग पूछते हैं की डॉक्टरस आप क्या करते हैं कि बाल नहीं जड़ते हैं मैं राध भी बत आज तक लगाता हूं. मेरा ये मानना है कि बालों को जयादा करने वालों के बाल जयादा जड़ते हैं. यह एक छाया की तरह है को तो उसके पीछे भाग हो गे तो छाया दूर भागेगी, उसे मुंम ओड हो गे तो छाया तो पीछे भागेगी. यह मेरा experience है. ये दो बाते हैं एक होता है Innergenic hair loss और एक होता है Homosoleganic Hair Loss का मतलब होता है कि बाल growing phase में घड़ने लग जाएं ऐसा तब होता है जब कोई इलाज चला हो, जैसे कि कीमो थरेपी चल लई हो, उसको एनरजेनिक हेर लॉस कहते हैं, बाल ग्रोव होते ही जड़ना लग जाते हैं, और एनरजेनिक हेर लॉस जब कीमो थरेपी बंद हो जाएगी तो अपने अप आ जाएगा, ऐसी एक बिमारी होती है, ऐलोपेसि जो इलाज हम लोग करते हैं, आप प्रतिशत तो इलाज किसी को क्लेम नहीं करना चाहिए, बट मैं आपको यह बताता हूं, 95% केसे में हमारे पास जो लोग आते हैं, वो ठीक हो जाते हैं, चाहिए उनके पूरे बाल जड़ चुके हों, और एनरजेनिक हेर लॉस होता है, य ज़्यादा तर या तो मेटसिंस की वज़े से होता है, या इम्योनोजनिक कॉज होता है इसका, और ये पास जुए से भी मरीज आएं इसको, टेली मेटसिन के द्वारा जिनको मैंने ठीक किया है, हम लोग उसकी एवीज आपको इसी वीडियो के बात में दिखाएंगे, जि लोगों के बाल इसमें ठीक हो जाते हैं, अब बात आती ही, Australogenic Hair Loss का मतुझा है, बानों का जढ़ ना, और ये बहुत कोमन चीज होती है, इसके जो कोमन कॉझ होते है, सबसे इंपॉर्टन्ट काउज होता है, इसके जो कोमन कॉझ होते हैं सबसे सबसे में कॉझ होता है stress, physical stress and medicinal stress medicinal stress की जहां तक बात करते हैं तो एक बहुत common medicine है oral contraceptive ladies जब oral contraceptive लेती हैं उनके बाल जड़ने लग जाते हैं एक physiological stress होती है जो बिमारी नहीं है लेकिन stress है जो body में हो जाती है जैसे की pregnancy is a physiological stress जब आप pregnant हुए है आपको physiological, वो तो normal state of being है physiological stress हुई और बाल गिरने लगे एक और physiological stress हुए है मीनोपॉस, change of life in females मीनोपॉस हुआ और बाल जड़ने लगे धर असल जो pregnancy और मीनोपॉस में आप बाल गिरना देखते हैं वो कुछ कम्यों की वज़े से होता है और बाडी में बाल गिरने के, सिर में बाल गिरने के जो सबसे common cause होते है वो vitamin और mineral की deficiencies होती है जैसे की selenium की deficiency, zinc की deficiency, iron की deficiency, folic acid की deficiency यह चार बहुत common ऐसे minerals और vitamins हैं जिनकी वज़े से बाल गिरते हैं सबसे common cause बाल गिरने का deficiencies होती है में बाल गिरने का एक बहुत important cause होता है वो होता है, testosterone level का higher level होना मेरे पास जब young बच्चे आते हैं तो मैं मलाक में उनसे कहता हूँ, यार बाल गिर रहे हैं तो कोई बात नहीं है अब मेरी बाल देख लो, यहां से कुन्ये खुले हुए है इसको हम लोग कानपों की बाच्चे में कुन्ये कहते हैं कुन्ये खुले हुए है अब मेरे कुन्ये भी खुले हुएं देखायार बुरा तो नहीं है और किसके कुन्ये खुले हुएं सोचो सनी दियोल के कुन्ये खुले हुएं संजयदत के कुन्ये खुले हुएं सल्मान कान के कुन्ये खुले हुएं आरनौल्ट श्वाजनेगर के कुन्ये खुले हुए हैं और कुन्ये के खुले हुए हैं जो रौकी बनता है उसके कुन्ये खुले हुए हैं यानि कि जितने सो कॉल्ड सुपर मेल हैं सब के कुन्ये खुले हुए हैं यानि कि अगर आपके अंदर अच्छा टेस्टेस्टरोन ल इतलियन लुक कहा जाता था, यह खुला होगा, यह male power की पैचान होती है, ऐसे लोगों को योरोप में or west में studs कहा जाता गोड़े, उनमें काम करने के यहीं बही जादा होती है, उनमें sexual power भी जादा होती है, तो बुरा क्या है यार, और दवा ले लोग है, ऐलोपेथी में उस सेक्ष्यल पावर कम हो जाएगी तो मरीज कहता है सर ऐसी दवा नदी जाएगा हम नहीं लेंगे तो ठीक है यहां बाल खुल गए लेकिन प्राब्लम आती जब यहां से बाल खुलने लगते हैं राजीग बांधी की तरह हैं तो मैं मदाग में कहता हूं यार जब पैसा जाजा जाता है देखने चर्पाव बात की बात हो जाती है तो यहां से बाल खुल रहा है तो पैसा आए का मतलब रिलाक्स हो जाते हैं इसलग्ग टेक्नीक ओफ रिलाक्सिंग देपेशिंट्स इस्ट्रेश घतब फ़िर दबा दो तो दबा ज़्या फाइदा करती है हम लोग के प Grade 1, Grade 2, Grade 3, Grade 4, Grade 4 baldness को कोई भी दवा ठीक नहीं कर सकती, केवल उसके लिए hair transplant, जिसको futi कहते हैं, वह ही हो सकता है, Grade 1, Grade 2, Grade 3a तक हो पैती, बहुत बढ़िया काम करती है, और जो main दवाएं इसमें काम करती हैं, वो है lycopodium, मैं baldness की बात कर रहा हूं, और normal hair fall की बात नहीं कर रहा हूं, baldness का मतलब लगकों में यहां से बाल जाने लगना, और यहां से बाल जाने लगना, इसमें जो दवाएं काम करती हैं, वो होती है lycopodium और ब्रयाटा कार्प सबसे बढ़िया काम करती हैं, और भी दवाएं जो काम करती हैं, बट मैं 2 main important दवा बता रहा हूं, लड इवरी के बाद शुरू होता है, या menopause के बाद शुरू होता है, जब तक कि को लोकल इंफेक्शन ना हो, तो ऐसे में जो दवा काम करती हैं, वो नेट्रम्यूर और सीप्या और सेलीनियम ज़्यादा काम करती हैं, अगें, यह डॉक्टर को चूज करना पड़ता है कि क्या सही दवा पेशिंट को काम करेगी, एक और रीजन होता है, वो रीजन होता है, लोकल इंफेक्शन हो जाना, जैसे कि सीबोरिक डर्मटाइटिस या सोराइसे, ऐसे केस में, जब आप लोकल इंफेक्शन को ठीक करते हैं, तो बाल अपने आप आने लग जाते हैं, हाँ, यहा जादा बड़ा होता है, तो हम अपनी वाइब डॉक्टर प्राची जो की कॉस्मेटिक डर्मेट अलजिस्ट है, उनको रेफर कर देते हैं, और लोकल ट्रीट्मेंट वो करती हैं, और इंटर्नल ट्रीट्मेंट हम उहोंपेची से करते हैं, और एक कंबाइंट करने से हमको ज्यादा अच्छा रिगड़ देखना को मिलता है। मैंने आपको hair loss के बारे में बताया और उसके treatment के बारे में भी बताया। कुछ दवाएं भी बताईं। कब उमर में अगर बाल गिरने लगें और आप बाल को जल्दी उगाना चाहें, तो दो तीन दवाएं ऐसी भी हैं जो की बहुत अच्छा काम करती हैं। जो मैं off the hand आपको बता सकता हूं। एक है selenium और एक है thallium ये दो दवाएं बहुत बढ़ा काम करती हैं। अगर loss of fluid जैसे कि किसी को बहुत अनीमिया रहा हो या डायरिया डियाड्रेशन लॉंग टर्म पर रहा हो उसकी वज़े से बाल गिरता हैं। So there is a whole inventory of medicines जो कि हो पती में हम लोग यूज करते हैं। Depending on the patient कि वो कैसा patient है उसको क्या दवा सूट करेगी। इस तरहीं की दवाओं से फाइदा मिलता है। एक बहुत बड़ा सवाल लेकर के अक्सर young adult girls and boys मेरे पास आते हैं। बाल सफेद हो गए तो काले नहीं होता है। 27 चाहल की practice में दो ही लोगों के बाल काले होते हुए देखे। मैंने और उनके लिए जो दवा काम करी वो थी विस बाइडन। विस बाइडन एक लेक है जो की यूरोप में है। पर 27 चाहल में जाता है कि मैंने का कि केवल दो लोगों को मैंने उससे फायदा आते देखा। Otherwise सफेद बालों को दमाओं से मैं रोक तो सकता हूँ और सफेद बालों को काला होते हुए मैंने कभी भी हमोपेती से दो cases के अलावा नहीं देखा। यह सत्य है और मैं सत्य ही बताता हूँ और अगर आपको सत्य बाते ही सुननी है इस चैनल में तो डॉक्टर निगम सवोपेती को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन को प्रिस करना बिलकुल मत बोलें थैंक्यू झाल